खबर रीवा से जहां कविता एवं साहित प्रेमियों के लिए रीवा महुत्सव का आयोजन किया गया जिसमें आपके आगन के तुलसी के बैनर तले नवांकुर सम्मान समारो सिव महासक्ती रिसॉर्ट बिस्तुविद्याले बाइपास में आयोजित किया गया रीवम होसो के देजवर के प्रतिष्ठीत रचनाका रेवम साहित्यकार अपनी सुपरशिद्य का बिपार्ट किया कारिक्रम में मुशेस रूप से गिरिजा संकर सुकल गिरिस विंद कोकिल जगजीवन लाल तिवारी कका डॉक्टर राजकरन सुकला राज जी सीधी कारिक्रम संचारन जितेर मिस्तरा जलस प्रयागराच योगेन सुन्दर्याल दिल्ली गौरब साक्षी इंदोर डॉक्टर अंजना कुमार कानपूर उमाकांत अपरचित रजने सिंग अपनी दिल्ली उपस्चित रहे कारिक्रम में आठ नवांकूर रचनाकारों का सम्मान किया गया जिसमें अंकित रिपाठी दिव्यांसू बढ़गईया सतना प्रखर दुवेदी छत्तेसकर जैप्रकास सुकला उत्तर प्रदेस रंजना बंसल प्रिंसू लोके स्रीवा संधिप्तिवारी बागी संख्या व करिए स्रीवारी गवर्यों करें रिपान करें अठ चैब जो में अबंसल नीक करें अठ जिन्सू करें शिर्चित रिपाति पर जाए है कभी सम्मेलन हुआ है इसकी भूमी का आज से दो वर्स पूर बनाए गई थी हमारे भाई साब सवर्गी शुक्हेंद पांडे जी राहुल जो इस दुनिया में नहीं है उनके उपलक्ष में मैंने ये छोटा सा बताब कहना चाहिए कि नवांकूर साहित प्रतियोगिता का आज करने का प्रयास करूं और इसे उसी वस्रंखला में लाने के लिए लगातार प्रयास रत हूं जिसमें देश भर से कवियों को मैंने एकत्रित किया है कभी सम्मेलन में दूर दूर से आए बड़े कभी बड़े मंच के लोग उपस्थिती हैं उसमें जग जीवन लालतिवारी कक्का जी जग जीवन लालतिवारी कक्का जी अंजना गुमार जी कानपूर से और क्रांती पांडे जी हैं और बहुत सारे बड़े-बड़े कभी हमारे मंच में उपस्थिती हैं उन सभी का आभार बहुत-बहुत धन्यवाद कारिकम में आने के लिए यह इस कारिकम का उद्देश है नए नए कभी जो आज हमारे समाज में आ रहे हैं उनको उनका सम्मान करने के उद्देश से